दोस्तों, आप अगर अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक या अपडेट करना चाहते हो तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि आधार कार्ड में एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया है, जिसके तहत आप अपने घर बैठे ही अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिंक या अपडेट कर सकते हो। दोस्तों, आज से कुछ दिन पहले अगर आपको अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी अपडेट करानी है तो आपको आधार सेंटर जाना होगा और वहां से ही आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक करवा सकते थे। लेकिन अभी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने होम सर्विस शुरू की है, जिसके जरिए आप अपने घर बैठे ही अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक या अपडेट करवा सकते हो। और उसके साथ दोस्तों, अगर आपके घर में कोई पाँच साल के नीचे का बच्चा है तो आप उसका आधार इनरोलमेंट भी घर से ही करवा सकते हो, यानी कि उसका आप नया आधार कार्ड भी घर से ही बनवा सकते हो। उसके लिए सिर्फ दोस्तों आपको एक फॉर्म फिल करके रिक्वेस्ट रजिस्टर करानी होगी, जिसका सारा प्रोसेस हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में अंत तक। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बिना आधार सेंटर जाइए अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी अपडेट करने के लिए आपको इस वाले पेज पे आ जाना है। डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करोगे तो आप रीडायरेक्ट हो जाओगे इस वाले पेज पे। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी रिक्वेस्ट रजिस्टर करानी है, जिसके लिए आपको नीचे दिया गया फॉर्म फिलअप करना है, जिसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम एंटर करना है, यहाँ पर आपका पूरा एड्रेस एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है, यहाँ पर अपने ईमेल आईडी एंटर करनी है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सिलेक्ट सर्विस का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो जैसे उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो गए, जिसमें आपको एक ऑप्शन दिखेगा ippb aadhar सर्विस, तो सिंपली उसे सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिलेक्ट सब कैटेगरी पर क्लिक करना है, तो आपके सामने दो कैटेगरी ओपन होगी, जिसमें आपके घर में कोई भी पाँच साल तक का बच्चा है और आप उसका आधार इनरोलमेंट करवाना चाहते हो तो आप यहाँ पर फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे, और अगर आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक या अपडेट करना चाहते हो तो आप दूसरा वाला ऑप्शन सिलेक्ट करोगे। तो आप यहाँ पर दोनों में से कोई भी ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करते हो तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिलअप करना है और यहाँ पर कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही कंफर्म सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा रिक्वेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली, यानी कि आपका रिक्वेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा यहाँ पर। उसके नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट रेफरल नंबर भी मिल जाएगा, जो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, उसे आपको कॉपी कर लेना है या कहीं पर सेव करके रख लेना है। अब दोस्तों इसी पेज में यहाँ पर ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा click to track your request, यानी कि यहाँ पर क्लिक करके आप अपना स्टेटस ट्रैक कर सकते हो। तो सिंपली उस पर क्लिक करना है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर या रिक्वेस्ट नंबर जो हमने अभी कॉपी किया था वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और फेच पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही फेच पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका पूरा स्टेटस आ जाएगा, जिसमें यहाँ पर अपने एरिया में आधार कार्ड की ऑफिस कहाँ है वो ऑफिस यहाँ पर शो करेगी। उसके बाद यहाँ पर आपका स्टेटस शो करेगा जो कि अभी पेंडिंग है। उसके बाद यहाँ पर कमेंट शो करेगा, यहाँ पर रिक्वेस्ट डेट शो करेगी कितनी तारीख को हमने रिक्वेस्ट भेजी है, और यहाँ पर रिक्वेस्ट सर्विस शो करेगा। अब दोस्तों ये रिक्वेस्ट सेंड हो जाने के बाद विद इन वन वीक के अंदर इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से एक पर्सन को आपके एड्रेस पर भेजा जाएगा, जो बायोमेट्रिक के थ्रू आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी अपडेट कर देंगे। दोस्तों अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करने के लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको अपना आधार कार्ड की ही जरूरत पड़ेगी। लेकिन आप अपने पाँच साल तक के बच्चे का आधार इनरोलमेंट कराते हो तो उनके पेरेंट्स में से किसी एक का आईडी प्रूफ देना होगा और वो बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी। और दोस्तों सर्विस के लिए जो सर्विसमैन आपके घर पे आता है उसे आपको पचास रुपया देना होगा। जितनी फीस आधार सेंटर में लगाई जाती है उतनी फीस आपको अपने घर बैठे अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक करने के लिए या अपने बच्चे का आधार कार्ड एनरोलमेंट करने के लिए देनी पड़ेगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिना आधार सेंटर जाए अपने घर बैठे ही अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी लिंक या अपडेट करवा सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।